फ्रेंज आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खास पेडों की रेस्पी लेकर आयों खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं और आज के ये वर जो पेड़े हम बनाने वाले हैं इसमें ना तो आपको घी की ज़रूरत पड़ेगी ना ही मावा या चाशनी की और आप इसे जो इसको चिवडा भी बोला जाता और इसको फ्लैटेंड राइस भी कहा जाता है बहुत एजली आपको मार्किट में मिल जाएगा आप इसमें कोई भी पोहा यूज कर सकते हैं मोटे वाला या पतले वाला और इसको ना हमने गैस के लो फ्लेम पे जो चार से पांच मिनिट के लिए रोस्ट कर लेना है लोटू मीडियूम फ्लेम पे भी आप इसको भून सकते हैं बस ध्यानी चीज कर रखना है इसको ऐसी लगातर चलाते रहना है और इसको हमने तब तक भूनना है जब तक यह अच्छा क्रिस्पी न हो जाए तो इसको अच्छा क्रिस्पी होने में जो तीन से चार मिनिट के करीब लग जाते हैं तो आप इसको मीडियम फ्लेम पे ऐसी लगातार चलाते रहिए तो अभी ये दिखे चार मिनिट के करीब हुए है और पोह अच्छा क्रिस्पी हो चुक है इसको हम तोड कर देखेंगे आपने इस तरह से हाथों से तोड कर देखना आपको पता चले ना बहुत इजली टूट रहा अच्छा क्रिस्प हो रहा इसमें तो आपने गैस का फ्लेम है जो बंद करते हैं इसके बाद हम इसको ठंडा करके पीस लेंगे ये दिखे इस तरह से मैंने इसको ठंडा होने के बाद पीस लिए है आब हम इसको एक दूसरे इसके बाद मैंने इसके लिए थोड़े से काजु और बदाम आप चाहें तो इनको ऐसे कट करके डाल सकते हैं मैं इनको पीस कर इसमें डालोंगी पौडर फॉर्म में ये देखे इस तरह से हमने इसको पीस लिए और मैंने इसको दरदरा सा पीस जिससे नट्स का फ्लेवर आएगा और ये हमने लिए डेसिकेटर कोकोनट इसके नाप के लिए मैंने ये वले चमच यूज की हैं तो पांच से छे चमच हम इसमें जो नारियल का बुरादा डाल देंगे इसको बहुत अच्छा फ्लेवर देगा और इन दोनों को भी हम अच्छी तरह से मिला देंगे इसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें डाल रही हूँ हरी लाइची का पाउडर फ्लेवर के लिए ऑप्शनल है आप चाहे तो डाल सकते हैं इसको स्किप भी कर सकते हैं और ये हमने जो ड्राइफ रूट्स पीस कर रखे थे न वो इसमें डाल देंगे आप चाहे तो इसमें प इसकी जगह पर पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं मीठा आप इसमें कम यह ज़्यादा कर सकते हैं तो इसको भी हम अच्छी तरह सिसमें मिला देंगे अब मैं इसमें जो बाइंडिंग के लिए भी आपके पास दो ऑप्शन्स हैं आप चाहें तो इसमें जो देसी घी डाल सकते हैं घी को आपने पहले गरम किया हुआ घीस में डालना है अगर आप किसी वज़ा से घीस में नहीं डालना चाहते हैं तो फिर आप इसकी जगह प यह जो दूद है हलका गर्म है और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें डालते जाएंगे और इसको अच्छी तरह से मिलाते जाएंगे. दूद हमनी इसमें उतना ही डाला है जिस से इसकी बाइंड़िंग अच्छी तरह से आजाए. और अभी न मुझे मैंने इसका थोड़ा सा मीठा चेक किया तो मुझे थोड़ा कम लगा तो मैं एक से दो चमच जो गुड़ की शक्कर अवो इसमें और डाल रही हूँ इसको भी हम साथ में मिला देंगे आप इस टाइम पे इसका मीठा चेक कर सकते हैं अगर आपको कम लगे तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा भी एड़ कर सकते हैं तो अभी हम इसको ऐसी हाथों से अच्छी तरह से मिलाएंगे और तब तक हमने इसमें दूर डालना है जब आपको कर दो हृँ किसी और अफा से उड़ने दूर मिलांगे और इसके इस तरह से प्टा लेंगे ऑप जिसभी शेप में चाहें चोटे या बड़े इसके प्यड़े बना सकते हैं यह एक प्यड़ा मैंने बना लिएaler और यह देखे लुक इसनिगी कितनी प्यारी आ रही है और गुड की वज़े से बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है और यह उपर मैंने थोड़े से लगा दिये हैं इसके पिस्ता इसी तरह से हम बाकी सारे जो पेड़े हैं वो भी बना कर तेयार कर लेंगे तोड़कर आपको टेक्स्चर दिखाती हो यह कर सकते हैं एक एर टाइट कंटेनर में आपने इनको जो बंद करके फ्रिज में रख देना तो आई होप आपको आज की रस्पी अच्छी लगी होगी जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ अब तके लिए बाई टेक किया